सो गाइस, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप dream cricket 24 गेम खेलते हैं उसके अंदर आपको ये आ जाता है एरर, अपडेट का ऑप्शन आपको शो होता है जब भी आप ओपन करने का ट्राई करते हैं तो यहाँ पर आपको ऑप्शन शो होता है अपडेट का। बट जो आपकी अपडेट है, आप अपडेट पर जैसे ही क्लिक करते हैं आप रिडायरेक्ट हो जाते हैं आपके प्ले स्टोर के अंदर। बट आपको प्ले स्टोर में भी यहाँ पर किसी तरीके से कोई अपडेट देखने को नहीं मिलता है, आप परेशान हो गए हैं। तो अगर आपको यहाँ पर अपडेट देखने को नहीं मिल रहा है और आप इसको अपडेट करना चाहते हैं या फिर आप जो है इसको हटाना चाहते हैं इस अपडेट को, जो Update Required आपको शो होता है, तो ऐसे में आपको क्या करना है वो मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है an update is required to play Dream Cricket, please download the latest version. यहाँ पर लेटेस्ट वर्जन आपको डाउनलोड करने को बोल रहा है। वैसे तो ये गेम जो है अर्ली एक्सेस है, तो फिर भी मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप अपडेट पर क्लिक करते हैं तो रिडायरेक्ट हो जाएंगे आपके प्ले स्टोर पर। प्ले स्टोर में आपको ऐसा कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा। इसको आपको कैसे करना है सही वो मैं आपको बताने वाला हूँ, इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। आपको यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आपको यहाँ पर सेटिंग्स पर क्लिक कर देना है। सेटिंग्स पर क्लिक करने के बाद आपको डायरेक्टली नीचे आना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा ऐप्स का, ऐप्स पर क्लिक करना है। यहाँ पर सबसे नीचे आपको ऐप लॉक और यहाँ पर सेकंड नंबर पर देखने को मिल रहा है app manage apps. Manage apps पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर अपनी एप्लीकेशन को सर्च कर लेना है। तो यहाँ पर हमको सर्च करना है प्ले स्टोर को। प्ले स्टोर आ चुका है, यहाँ से इसको ओपन करना है। प्ले स्टोर जैसे ओपन हो जाएगा, यहाँ पर सबसे नीचे क्लियर डेटा देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक करिए। यहाँ से इसका क्लियर कैशे करिए, देन उसके बाद क्लियर डेटा पर क्लिक करिए और क्लियर ऑल डेटा कर दीजिए। ये काम आपको कर देना और बैक आ जाना है। इससे आपके जो अपडेट है वो चला जाएगा। अगर फिर भी नहीं जाता है या फिर आपको जो है यहाँ पर अपडेट आया हुआ था तो रिडायरेक्ट करने के बाद आपको प्ले स्टोर पर अपडेट मिल जाएगा, ये काम कर लीजिए। तो उसके बाद भी प्रॉब्लम आती है तो आप अपना पावर बटन दबा के रखिए। यहाँ पर आपको रिबूट का ऑप्शन शो हो जाएगा आपके मोबाइल में या फिर रीस्टार्ट का, दोनों में से आप जैसे ही कुछ भी करेंगे आपका मोबाइल ऑन होगा और आप जो है यहाँ पर dream cricket को ओपन करेंगे तो इसलिए ओपन कर पाएंगे और आपको अपडेट शो नहीं होगा। ये काम आप कर सकते हैं गाइज। अगर आपको फिर भी प्रॉब्लम आती है मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं आपके लिए कोई सोल्यूशन लेकर आऊँगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, या तो फिर आपको यहाँ पर वेट ही करना पड़ेगा एक से दो दिन का। सो गाइस आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.